Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Guys आज का जो टॉपिक है काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है, आपको थंबनेल में देख के पता चल ही गया होगा। और मेरे पे काफ़ी ज़्यादा कमेंट आई है और इंस्टा पे भी मेरे पे काफ़ी ज़्यादा मैसेज आए हैं कि हमारी Smoothening में ऐसी शाइन क्यों नहीं आती। ये देखिए गाइस, ये मैंने सारी Smoothening जो आपको स्क्रीन पर दिख रही है सब मैंने करी हुई है। <clears throat> और अगर आपकी Smoothening में ऐसी शाइन नहीं आती तो गाइस क्या होता है ना, अगर मैं एक क्लाइंट पे Smoothening कर रहा हूँ, कोई दूसरा अगर एक क्लाइंट पे Smoothening कर रहा है तो दोनों में शाइन हमेशा अलग अलग आएगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि शाइन नहीं आएगी, शाइन आएगी, लेकिन क्या होता है थोड़ी कम आएगी या तो थोड़ी ज़्यादा आएगी। किसी किसी की Smoothening में बिल्कुल भी शाइन नहीं आती है, बिल्कुल नॉर्मली सा, मतलब तो बिल्कुल नॉर्मल शाइन आती है, बोलते हैं ना अल्टीमेट शाइन बिल्कुल भी नहीं आती है। वो मैं आज इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ क्यों नहीं आती है आपकी Smoothening में शाइन। ऐसे 5 रीज़न मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। आप 5 ऐसी कौन सी गलतियाँ करते हो जिसकी वजह से हमारी Smoothening में शाइन नहीं आती और क्या वो 5 रीज़न है। तो गाइस वीडियो में आगे मैं बताने वाला हूँ, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो में गाइस आपको पता चलेगा उन 5 गलतियों में कि कौन सी 5 गलतियों में से आप एक गलती है जो आप वो करते हो, इसी कारण आपकी Smoothening में शाइन नहीं आती है। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को गाइस सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकॉन को भी दबा देना, क्योंकि इस तरह के वीडियो मैं काफ़ी ज़्यादा लाता रहता हूँ। तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना and don't forget to press the bell icon. तो गाइस हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस क्या होता है, पहले हम हेडिंग डाल देते हैं अपनी। तो उन 5 रीज़न में से पहला रीज़न क्या है गाइस हमारा, पहला रीज़न हम लिखेंगे हमारा जो बॉन्ड ब्रेक मेथड है गाइस, क्या ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। <clears throat> हम क्या करते हैं Smoothening में जो फर्स्ट क्रीम जो लगाते हैं ना बॉन्ड ब्रेक के लिए, उसमें हमने क्या कर रहा होता है, या तो हमारा बॉन्ड सही से ब्रेक नहीं हुआ होता, ठीक है गाइस, या तो हमारा बॉन्ड सही से ब्रेक नहीं होता, उस गलती में क्या आएगी आपकी, उस गलती में आएगी आपकी Smoothening में वेव्स, ठीक है। अब आप बोलोगे इसका साइन से क्या मतलब है, साइन से इसका ये मतलब है गाइस, बॉन्ड ब्रेक कम होने से तो वेव्स आती है, अगर बॉन्ड ज़्यादा ब्रेक हो गया, मतलब मेरा मतलब ज़्यादा से <clears throat> ओवर प्रोसेस, अगर आपने फर्स्ट क्रीम बॉन्ड ब्रेक हो गया आपका तब तक भी लगा रखी है, मतलब तब भी लगी हुई है, आपको कन्फ्यूजन है, आप सोचते थोड़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा टाइम लगा के रख देता हूँ या रख देती हूँ तो मतलब एटलीस्ट हमारा बॉन्ड तो ब्रेक हो जाएगा। ये आप सबसे बड़ी गलती करते हो ओवर प्रोसेस की वजह से, फर्स्ट क्रीम के ओवर प्रोसेस की वजह से आपकी Smoothening में शाइन नहीं आती है।
अगर इन पांच गलतियों में से अगर आप कोई एक गलती करते हो तो मुझे कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा कि जी सर मैं यहाँ पर मेरी गलती होती थी या शायद मेरी यहाँ पे गलती होती है। तो दूसरा मैं बता दूँ, <clears throat> पहला मैंने आपको बता दिया guys first cream over process की वजह से जैसे ही बॉन्ड ब्रेक होता है आपको रिंस आउट कर देना है, आपको ओवर प्रोसेस रखे नहीं रहना। दूसरा क्या है गाइस हमारा, जब हमारा बॉन्ड ब्रेक हो जाता है तो कुछ लोग जब रिंस करते हैं, कुछ लोग जब रिंस करते हैं तो वो यूज़ करते हैं फर्स्ट क्रीम को रिंस करने के लिए <clears throat> शैम्पू, ठीक है गाइस, एंड वाटर। तो गाइस मैं बता दूं, आप बोलोगे शैम्पू नहीं करना होता, मैंने पहले वीडियो में बता रखा है शैम्पू नहीं करते हैं, आपको सिर्फ खाली पानी से क्रीम निकालनी है। और जब ये वाटर भी होगा ना, वो होगा आपका लुक वार्म वाटर, यानी कि हल्का गुनगुना पानी होना चाहिए। ठंडे पानी से कभी रिंस मत करिएगा। अगर आपके स्मूथनिंग का पाउच आपके पास इस वक्त है, आप पीछे जाके उसके देख भी सकते हैं, कंपनी खुद कहती है कि जो फर्स्ट क्रीम है वो थोड़ा लुक वार्म वाटर से ही रिंस आउट करनी है आपको। इससे क्या होता है, लुक वार्म वाटर में क्या होता है गाइस, थोड़ा जो मॉइस्चर हमारे बालों का उड़ जाता है ना, वो उसमें ऐड हो जाता है, जिससे हमारे बालों में मॉइस्चर जब ऐड हो जाएगा ना, क्योंकि इतनी आयनिंग करने के बाद मॉइस्चर निकलता है, बाल वैसी स्टैटिक चार्ज आता है, इतना मतलब शाइनिंग नहीं आती है उसमें। <clears throat> तो वार्म वाटर से थोड़ी शाइनिंग हमारी उसमें रहती है। तो आपको शैम्पू नहीं करना, खाली पानी से क्रीम को रिंस आउट करना है, ठीक है गाइस। और तीसरा है गाइस हमारा आयनिंग ब्रांड। आयनिंग ब्रांड मुझे नहीं पता गाइस आप कौन से ब्रांड की आयनिंग यूज़ करते हो, मुझे कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा कि मैं इस ब्रांड की आयनिंग यूज़ करती हूँ। क्योंकि जो हमारी आयनिंग होती है ना, सबसे ज़्यादा मैं पर्सनली जो यूज़ करता हूँ गाइस, वो मैं यूज़ करता हूँ आइकॉनिक। <clears throat> आइकॉनिक की जो मैं यूज़ करता हूँ वो है गोल्ड प्लेट। अगर आप मतलब जिनकी आयनिंग होती है वो थोड़ी Ceramic Plate, उस पर सिर्फ लिखा होता है गाइस, वो Ceramic Plate नहीं होती है, क्योंकि आयनिंग की जो प्लेट होनी चाहिए वो हमेशा सेरामिक होनी चाहिए। सेरामिक, कुछ लोग इसे सेरामाइड भी बोलते हैं, इस तरीके की प्लेट होनी चाहिए। और जो सस्ती आयनिंग होती है उनकी प्लेटों में बिल्कुल भी सेरामाइक प्लेट नहीं होती है। वो बालों को जैसे आप करते हो काफ़ी ज़्यादा जोर भी लगता है, काफ़ी ज़्यादा बाल भी खींचते हैं, और जो बालों के अंदर की जो शाइनिंग है ना उसको इन्हेंस नहीं करती है। आपका जो आयनिंग ब्रांड है मुझे कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा। और चौथा जो रीज़न है, <clears throat> सबसे ख़तरनाक रीज़न है गाइस, सबसे ज़्यादा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट मेरे यहीं गलती करते थे, न्यूट्र न्यूट्रलाइज़र टाइमिंग सभी को पता है, सब कहते हैं कि न्यूट्रलाइज़र की टाइमिंग कितनी होती है, सिर्फ पंद्रह मिनट। बस रट्टा हुआ है सिर्फ पंद्रह मिनट, <clears throat> सिर्फ पंद्रह मिनट। कंपनी ने लिख दिया पर सिर्फ पंद्रह मिनट। कंपनी को पता है कि आपकी क्लाइंट की जो टेक्सचर है क्या टेक्सचर है, थिन है, थिक है, हीना कोटेड है, डाई कर रखी है, मेटेलिक डाई कर रखी है, कास्टिंग कलर कर रखा है। बस उन्होंने स्मूथ कंपनी जो पीछे लिखती है वो सिर्फ वर्जन हेयर का ही लिखती है, ठीक है गाइस, वर्जन हेयर का ही लिखती है। आपने क्या पंद्रह मिनट सब पे न्यूट्रलाइजर लगा जा रहे हो, लगाए जा रहे हो, कह सकते हो दोनों ही हार्मफुल है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा हार्मफुल है इस आप देखिए पच इसको अगर आधे घंटे से ऊपर हो जाएगा तो कुछ नहीं होगा। न्यूट्रलाइजर पंद्रह मिनट से भी ऊपर गया तो बालों में बहुत कुछ हो सकता है, ठीक है गाइस। मैं ये नहीं कह रहा कि ये हार्मफुल नहीं है, तो दोनों को आपको अच्छे से वर्क करना है दोनों क्रीमों के साथ। तो हमने हमने क्या करते हैं, सिर्फ पंद्रह मिनट लगा के रखते हैं। तो अगर इसकी जो एक्स्ट्रा टाइमिंग आ जाती है, <clears throat> अगर इसके दो से चार मिनट भी एक्स्ट्रा लग जाते हैं ना न्यूट्रलाइजर के, उसमें भी बालों में ड्राइनेस आएगी, स्टिकी लगेगी, स्टैटिक चार्ज आ जाएगा बालों में, और आपकी स्मूथनिंग में शाइन बिल्कुल भी नहीं आएगी, ठीक है गाइस। अगर आपको जानना है कि न्यूट्रलाइज़र कौन से बालों पे कितने टाइमिंग पे लगाना है, उसकी मैं वीडियो थोड़ी अलग से बना दूंगा गाइस। मुझे कमेंट में बता देना कि आप मुझे चौथे नंबर की जो न्यूट्रलाइजिंग टाइमिंग वीडियो है वो मेरे को बता दीजिए, या उसके ऊपर वीडियो बना दीजिए, मैं उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा, क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो आप लोग भी बोर हो जाओगे गाइस। वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है तो जाहिर सी बात है बंदा बोर ही हो जाता है। तो पांचवा जो रीज़न है, इधर भी लोग काफ़ी ज़्यादा गलती करते हैं, वो क्या है, प्रोडक्ट नॉलेज। जो प्रोडक्ट नॉलेज है गाइस, काफ़ी ज़्यादा लोग गलती करते हैं। क्या करते हैं, जब हमारे पास क्लाइंट आता है, किसी का बाल होता है वर्जन, ठीक है, और वर्जन में भी दो देखा जाता है, किसी का बाल होता है थिक, किसी का होता है थिन। कुछ बाल आते हैं हमारे हीना वाले, कुछ आते हैं हमारे कास्टिंग वाले। और आप सभी को पता है जो हमारे प्रोडक्ट होते हैं Schwarzkopf में होते हैं, जीरो नंबर, एक नंबर, दो नंबर। तो गाइस आप क्या कर सकते हो, जैसे हीना वाला बाल है उस पर आप जीरो नंबर लगा सकते हो, वर्जन हेयर पे भी आप जीरो नंबर लगा सकते हो। अगर इसका जो थिन हेयर है, थिन हेयर है वर्जन का, तो आप इसमें मैट्रिक्स की आती है नॉर्मल मैट्रिक्स की आती है नॉर्मल क्रीम, एक आती है मैट्रिक्स में रेसिस्टेंट, एक आती है नॉर्मल। आप इसमें नॉर्मल प्रोडक्ट यूज़ करते हो, कर सकते हो। तो गाइस कमेंट करके ज़रूर बताना इन 5 गलतियों में आप कौन सी गलती करते हो गाइस, क्योंकि मेरे को एग्जैक्ट बताना बहुत मुश्किल पड़ जाता है। लोग कमेंट करते हैं मेरी Smoothening Mai Shine क्यों नहीं आती है, तो मुझे क्या पता वो किस तरीके से स्मूथनिंग करते हैं, तो मैं कैसे बता सकता हूँ। इसलिए मैंने सोचा एक पाँच एक टॉपिक ही बता देता हूँ, उसमें 5 रीज़न बता देता हूँ। सारे रीज़न मैंने लिख दिए, इन वजह से Smoothening Mai Shine नहीं आती है। अब कमेंट करके गाइस आपको बताना है कि आप किस स्टेप में गलती करते हो। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना and don't forget to press the bell icon.